जी डॉक्टर रमेश कुमार वैंकवानी साथ शुक्रिया सर मैं आज इस हाउस का भी शुक्रिया अदा करूंगा कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली मर्तबा माइनार्टीज के मसले को नेशनल इसेम्बली में इस तरीके से सीरियस लिया गया है पाकिस्तान की हिस्ट्री को अगर देखा जाये कि इन 74 साला हिस्ट्री के अंदर माइनार्टीज जो पाकिस्तान बनने के टाइम पे 23 परसन थी जो आज 4 परसन रह गया है कि काफी इशूज थे काफी इशूज हैं और कभी इस तरीके से सीरियस नहीं लिया गया हमेशा पाकस्तान की सिक्यूरिटी एजन्सीज ने उनका टेक कियर किया हमेशा पाकस्तान की जुडिशिरी ने उनका टेक कियर किया मगर इसेंबली की तरफ से कभी ऐसा माहूल नहीं बना मगर 9 मैं 2022 का वो दिन जिस दिन नेशनल इसेंबली की तरफ से युनानी मसली एक resolution पास किया गया कि सुप्रीम कोर्ट की जो directions है माइनारिटीज के जो rights है जो काईदेजम मुहमंद अली जना की 11 तागिस्ट की speech और उनकी उमिदे है उन सब को मदे नज़र रखते हुए हम एक माइनारिटी की task force को government को recommend करते है कि government को एक माइनारिटीज की जिसको माइनारिटीज भी ने मैं नहीं कहता non-muslim citizens की एक task force बने और वो task force अपनी recommendation दे जो सुप्रीम कोर्ट की मुख्तिलिफ ruling आई है cms आई है जो सुप्रीम कोर्ट की man judgment honorable chief justice तसु कुसेन जिलानी साब की 19 जून 2014 की उस judgment की रोशनी में जितनी भी सुप्रीम कोर्ट की ruling है उस सवाले से एक advice दे और government उस सवाले से एक task force बनाए बहुत इस चीज को जब serious लिया गया तो यहाँ पे national assembly की सारी political parties PMLN People's Party J.U.I. BAP M.Q.M. और हमारे और भी जो independent लोग थे उन सब लोगों ने हमें इस चीज को support किया और युनानी मसली वो resolution पास हुआ और कल Prime Minister of Pakistan मिया मुमन शभाद सरीफ साहब ने उस task force को approve किया है जिसमें हमारे पाँच senator जिसका तहलग भी नान-Muslim कम्यूनिटी से है और दस सम मेंने जिसका तहलग भी नान-Muslim कम्यूनिटी से है पंद्रा लोगों की एक task force बनाई है और उसका chairman मुझे नामजद किया है Prime Minister साहब ने भी और assembly ने भी ये recommendation दी थी मैं समझता हूँ ये बहुत खुशाइंदा है इतने अरसे में जो चीजे जिसके ओपर अमल नहीं हुआ जो minorities के जो issues थे जिसको उस तरीके से रिड्रेसल नहीं हुआ आज वो दिन आगे है मैं इस house की तुस्ट से अपनी community के साथ अपनी कौम के साथ ये वाइदा करता हूँ कि अपने सारे कुलीक्स के साथ मिलके नान-Muslim कम्यूनिटी के जितने भी मसले हैं हमारे सारी जो political parties हैं जिस कि समकी assurance दिलाई है कल जिस तरीके की मौलाना फजलरिमान साथ ने assurance दिलाई है पीपल्स पार्टी हमेशा minorities के साथ क्योंके पाकिस्तान की स्ट्रीम माजी में तो हमेशा माइनारिटी का मिनिस्टर होता था मगर पीपल्स पार्टी के टाइम पे बनाता शेहबाज भटी उसके बाद नहीं बना कभी भी इंट्रोफे था मगर अब कम से कम मैं अपने सारे कुलीस के साथ मिलके जितने भी issues हैं उनके readersal के लिए कोशिश करेंगे कि कम से कम ये जो दुनिया में जब बाहर जाते है तब भी एक मसला होता है फेट अफ में होता है तब भी मसला होता है religious freedom की report में तब भी मसला होता है हर जगे पे वो issues highlight होते है कम से कम अब वो किसी को कहने का मौका नहीं मिलेगा के पाकिस्तान के अंदर नान-Muslim कम्यूनिटी को जो representation assembly में है और उसके जो मसले मसायल है वो अब हल होने जा रहे हैं में आखर में फिर हाउस का और सारी political parties का प्रेजिडन्ट जर्दारी साब का मियाँ शहबाद सरीब साब का बिलावल भुटो साब का मौलाना फजर रह्मान साब का बाप खालिद मकसी का MQM का सब का मैं शुक्री आदा करूंगा जिन्होंने इसकी support की है मैं आइदा भी समझता हूँ कि हम जो report पेश करेंगे हर तीन महीने में उसको भी कम से कम एक discussion के तौर पर recommendation के तौर पर उसकी उनके उपर अमाल होगा Thank you Thank you